सोलन का शामती बाइपास महज 5 किलोमीटर का है और करीवन 10 वर्षों से इसका निर्मान काया चला हुआ है लेकिन अभी तक इसका कारा पूरा नहीं हो पाया है इसकी सबसे बड़ी बजा विबागों में आपसी ताल्मिल की कमी और अधुकारियों की लेट लथिफी है यही का शामती बाइपास महज 5 किलोमीटर का है और करीब 10 वर्षों से इसका निर्मान कारे चला हुआ है लेकिन अभी तक इसका कारे पूरा नहीं हो पाया है इसकी सबसे बड़ी बजा विबागों में आपसी ताल्मिल की कमी और अधिकारियों की लेट लथिफी है यही कारण है क कई वर्षों से बाइपास का निर्मान अधर में लटका हुआ है यही कारण है कि शहरबाजी को रोज जाम का सामना करना पड़ रहा है लेकिन बिभाग है कि कुम्ब करनी नीन सोय हुए है लोग निर्मान बिभाग ने सडक बनाने के लिए पहाड़ी खोद दी है और सडक क असपास आने वाले बिजली के पोलों को शिफ्ट करवाने के लिए आगरे के साथ-साथ विभाग में शिफ्टिंग के पैसे भी जमा करवा दिये हैं लेकिन बिजली बोड है कि गिरने की गगार पर खड़े करीबन आदा दर जजन पोलों को नजने किस बज़क से शिफ्ट कर रहा है उन्होंने कहा कि जहां ये पॉल गिरने की कगार पर है वे आम डास्ता है बच्चे बुड़े और जवान सभी यहां से गुजरते हैं जो दुरगटना का शिकार हो सकते हैं और अगर कोई हाथसा होता है तो उसका जिम्मेवार कौन होगा इसलिए समय रहते इन बिज लोगों को काफी नुकसान हो सकता यहां बच्चे स्कूल के भी आएंगे पब्लिक भी चलेगी कल के लिए कोई दूरगटना हो जाती तो इसका रिस्पोंस किसके पास होगा कौन जिम्मेवारी लेगा है हमारा ये भी प्रशासन जो है इसके बारे में कुछ कारवाई करें अब यह त्रीफेस लाहिन है इल्यक्ट्रिकल की मालो पॉल गीर जाता है गवर्मेंट का नुकसान है पबलिक का कितना नुकसान है किसी का बच्चा मालो बतार पे तार के निच्ची आ जाए कोई आदमी तार के निची कोई लेडी कोई भी आसकता है तो यह प्रशासन को य आदमी आते जाते रसता है कि तो तो दूर घटना हो सकती है कि आदमी मतलब खत्रा आदमी के लिए अगो पकाऊना चीची ये भी इसी मतलब कहीं ऐसी जगा में लगाओ जहां खत्रा ना हो इनसान को आदमी दो तो ये थास दिंगर का कारेकरम कल फिर हाजर होंगे निगत पिजियों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रहे एस टूडे के साथ नमस्कार